एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपका संध्या कंप्यूटर के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। फ्रेंड्स, आज से देखें तो मात्र कुछ ही दिनों का समय बचा है और इसी के साथ में हम आपके लिए एक और भी नए मॉडल पेपर के साथ में आए हैं। तो सभी विद्यार्थियों को संध्या कंप्यूटर की ओर से नमस्कार, राम राम। जल्दी से इस सेशन के अंदर ज्वाइन हो जाइए ताकि हम करेंगे इस क्वेश्चन के माध्यम से अपनी तैयारी और भी मजबूत। फ्रेंड्स, और भी अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले ग्राम सेवक, पुलिस कांस्टेबल और भी जो आने वाली वैकेंसी है जिसमें कंप्यूटर बहुत ही अनिवार्य है, कंप्यूटर से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, उन सभी स्टूडेंट को ध्यान रखना ये क्लास आपके लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो फ्रेंड्स, अंतिम दिनों की तैयारी होती है सब पर भारी, इसी यहाँ पे जोश और जुनून के साथ में हम बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। सभी विद्यार्थियों को ध्यान रखना है, rscit exam के लिए मात्र आज से देखें तो काफ़ी कम दिनों का समय बचा है, तो जल्दी से जल्दी सभी स्टूडेंट ध्यान रखेंगे। और फ्रेंड्स, आप सभी विद्यार्थी ध्यान रखेंगे, कंप्यूटर विषय की तैयारी के लिए रोजाना हम रात 9 बजे लाइव सेशन के साथ में आते हैं, तो सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। अगर आप भी चाहते हैं अपने rscit exam में 90% से क्रॉस परसेंटेज, तो आज से ही संध्या कंप्यूटर के यूट्यूब प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियोस हो उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। फ्रेंड्स, स्क्रीन के सामने है पहला क्वेश्चन। मैं आपको बोल देता हूं कि इस क्वेश्चन के साथ साथ में आप इस क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लगा के क्वेश्चन जो यहाँ पे अंतिम क्वेश्चन यानी आज इस मॉडल पेपर के अंदर हम 35 क्वेश्चन लेके आए हैं, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लगा के एंड तक आप बने रहना इस वीडियो के साथ में। और अंतिम में ये भी आप कमेंट करके बताएं कि आपको इस क्वेश्चन के अंदर से, आपको इस मॉडल पेपर के अंदर से कितने क्वेश्चन आपके राइट हो रहे हैं। क्यों फ्रेंड्स, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी उतना ही आपको फायदा मिलेगा, चाहे वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो या फिर rscit का एग्जाम हो। क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपकी स्क्रीन के सामने, एमएस पावर पॉइंट में वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो करने की शॉर्टकट की कौन सी है? यानी आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बना है। एमएस पावर पॉइंट यानी माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट होता है, उसमें वर्तमान स्लाइड है जिसके ऊपर आप वर्तमान में कार्य कर रहे हैं, उस कार्य कर रहे यानी वर्तमान स्लाइड को शो करने के लिए आप कीबोर्ड की किस शॉर्टकट कीज का उपयोग कर सकते हैं। तो आपकी स्क्रीन के सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। Shift F five, control F five, control shift F five या उपरोक्त सभी। तो मेरे फ्रेंड्स, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, मैं अपनी ओर से बता देता हूँ, आप सभी विद्यार्थी कमेंट भी करें, अपने साथ साथ में कमेंट भी कीजिए और अंतिम में ये अपनी तैयारी को परखने के लिए ये भी जरूर बताना कि आपके इस मॉडल पेपर से कितने सारे क्वेश्चन राइट हो रहे हैं और कौन से क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, कहाँ पे गलती रह रही है, उनको सुधारिए आप। और हम रोजाना इसी तरह से आपके सामने आएंगे रात 9 बजे, तो सभी स्टूडेंट ध्यान रखना। यानी जो यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है शिफ्ट के साथ में F5, आपको ध्यान रखना है शिफ्ट के साथ में F5 लिखा हुआ है, ये क्या कार्य करता है? माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में जो वर्तमान स्लाइड है उस वर्तमान स्लाइड को आप देखना चाहते हैं तो आप शिफ्ट के साथ में F5 कुंजी का उपयोग कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बन जाता कि शुरुआत से देखने के लिए, यानी कोई वर्तमान वगैरह लिखा हुआ नहीं है, डायरेक्टली पूछा जाए आपको कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में स्लाइड शो करने के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी है, तो आप वहां पे क्या बोलते हैं? F5 बोलते हैं। क्या बोलते हैं? F5 बोलते हैं। तो फ्रेंड्स ये फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आज से ही आप याद रखना, क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये पटवार के अंदर भी क्वेश्चन इस तरह से बना था। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, एमएस पावर एमएस वर्ड 2010 में रिबन खाली जगह की एक श्रृंखला है। यानी आपको याद रखना है कि एमएस वर्ड होता है, चाहे एमएस वर्ड हो, पावर पॉइंट हो, एक्सेल हो, कोई भी फ्रेंड्स बात करे उसके अंदर अगर आपको यहाँ पे बात करने की रिबन होती है, रिबन किसकी श्रृंखला से बनती है, तो क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे कि रिबन होती है वो किसकी श्रृंखला होती है, टैब्स की श्रृंखला होती है। किसकी श्रृंखला होती है? टैब्स की श्रृंखला होती है। और फ्रेंड्स आपको याद रखना, जब भी आप एमएस वर्ड को खोलते हैं तो आपको बाय डिफॉल्ट टैब जो खुला हुआ मिलता है वो कौन सा होता है? होम टैब होता है। यानी होम टैब एक ऐसा टैब है जो बाय डिफॉल्ट वे से यूज होता है। ये क्वेश्चन कई बार बना हुआ, आप थोड़ा ध्यान देना। क्वेश्चन ये भी बनता है कि टैब से बने तो आपको याद रखना है सबसे पहला टैब होता है उसका नाम होता है फाइल टैब। क्या होता है फ्रेंड्स? फाइल टैब होता है। और इस फाइल टैब से क्वेश्चन कैसे बनता है आपको याद रखना है कि जब आप फाइल टैब का उपयोग करते हैं तो आपके सामने खुल के आ जाता है, और जैसे आप बाहर क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिकली बैक साइड में चला जाता है, वापस अपने अंदर चला जाता है। इसीलिए फाइल टैब को क्या कहा जाता है? इसीलिए फाइल टैब को कहा जाता है बैक स्टेज व्यू कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये थोड़ा ध्यान रखना कि क्वेश्चन कई बार बनता है कि एमएस वर्ड का वह कौन सा टैब है या कौन सा मेन्यू है जिसे बैक स्टेज व्यू कहा जाता है। तो आप सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे कि फाइल टैब होता है, इसे क्या कह सकते हैं हम? बैक स्टेज व्यू कह सकते हैं। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। सभी विद्यार्थी आपके rscit exam के लिए आज से ध्यान रखेंगे। rscit exam के लिए मात्र कुछ ही दिनों का समय बचा है। कांस्टेबल और ग्राम सेवक की तैयारी करने वाले विद्यार्थी, अगर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में टिकना है तो आज से ही तैयारी स्टार्ट कर लीजिए। आज से ही तैयारी स्टार्ट कर लीजिए ताकि आपको आने वाले एग्जाम तक आप पूरी तरह से कंप्यूटर में आपकी पकड़ हो जाए। टेलीफोन लाइन पर टेलीफोन लाइन पर डिजिटल डेटा भेजना, आपको यहाँ पे याद रखना क्वेश्चन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का या एक्सेल का नहीं है। आपको याद रखना यहाँ पे क्वेश्चन बना है इंटरनेट से संबंधित बना है, चौथे टॉपिक से क्वेश्चन बना है, rscit वाले ध्यान देंगे।
टेलीफोन लाइन पर डिजिटल डेटा भेजने के लिए खाली जगह का उपयोग किया जाता है। यानी आप चाहते हैं टेलीफोन लाइन पर डिजिटल सिग्नल, डिजिटल डेटा भेजना चाहते हैं तो आप किसका उपयोग करेंगे? फ्रेंड्स दिख रहा है आपके सामने, सीधा ही ऑप्शन दिख रहा है, वेरी गुड। काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे ऐसे दिख रहे हैं जो आपको कंफ्यूज करेंगे, लेकिन आपको याद रखना है, आपको याद रखना है कि यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, मॉडेम हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे फ्रेंड्स? मॉडेम हो जाएगा। और मॉडेम का पूरा नाम पूछा जाता है कई बार एग्जाम में। मॉडेम का पूरा नाम होता है वो क्या होता है? मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर होता है। सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, मॉडेम का पूरा नाम कई बार पूछा जाता है, मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर होता है। और इसी मॉडेम से याद रखना है कि ये इंटरनेट कनेक्टिविटी का प्रकार होता है जो सबसे ज़्यादा उच्च डेटा, उच्च स्तर का डेटा आपको प्रोवाइड करता है इंटरनेट चलाने के लिए। फ्रेंड्स काफ़ी महत्वपूर्ण है मॉडेम आपके टॉपिक के अंदर, और ये क्वेश्चन हम और भी आपको विश्लेषण के द्वारा आगे समझाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। आज के इस मॉडल पेपर के अंदर हमने महत्वपूर्ण क्वेश्चन का निचोड़ लाया है आपके लिए। आप सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, इसमें टॉपिक नंबर एक से लगा के संपूर्ण rscit यानी 16 चैप्टर के अंदर से जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनने वाले थे वो सारे के सारे क्वेश्चन आपके सामने इस मॉडल पेपर के अंदर दिखा रहे हैं। यानी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट आ गए आपकी स्क्रीन के सामने। प्रिंटर की आउटपुट गुणवत्ता, प्रिंटर की जो आउटपुट की जो गुणवत्ता होती है, क्वालिटी होती है, क्या होती है मेरे फ्रेंड्स? क्वालिटी होती है। प्रिंटर की जो क्वालिटी होती है वो किसमें मापी जाती है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के सामने, हर बार ये एग्जाम में बनता है। तो आपके सामने एक ऑप्शन लिखा हुआ डॉट प्रति इंच, क्या लिखा हुआ? डॉट पर इंच कह सकते हैं आप, शॉर्ट में आप क्या कह सकते हो? डीपीआई कह सकते हो। क्या कह सकते हो? डीपीआई भी कह सकते हो। तो यहाँ पे ये बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा डीपीआई, डॉट पर इंच हो जाएगा। अगर ये तो बात हो रही है क्वालिटी की, ये तो बात हो रही है क्वालिटी की। अगर आपके एग्जाम में स्पीड की बात की जाए कि भाई प्रिंटर की स्पीड किसमें मापी जाती है, तो प्रिंटर की स्पीड मापने वाली इकाई होती है उसको कहा जाता है पीपीएम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पीपीएम कहा जाता है। और इसी पीपीएम का पूरा नाम होता है पेज पर मिनट होता है। मेरे फ्रेंड्स ध्यान देंगे क्या होता है पेज पर मिनट, तो क्या होता है प्रिंटर की स्पीड मापने वाली इकाई, और प्रिंटर की क्वालिटी मापने वाली इकाई होती है वो कौन सी होती है? डीपीआई होती है। आगे वाला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। नेटवर्क में डेटा ट्रांसफर की गति को मापा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, नेटवर्क में डेटा ट्रांसफर की गति को मापा जाता है। ये फ्रेंड्स क्वेश्चन हर बार बनता है एग्जाम में, एक न एक एग्जाम छोड़ के जस्ट रिपीट हो जाता है क्वेश्चन। इसका मतलब आपको समझना है कि क्वेश्चन आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, ये क्वेश्चन आपके लिए अति महत्वपूर्ण है।
फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं इनकी पीडीएफ प्राप्त करना तो आज ही आप जाइए टेलीग्राम के चैनल पे और वहाँ पे संध्या कंप्यूटर क्लासेस नाम से बना हुआ है, इन सभी की पीडीएफ आपको प्रोवाइड हो जाएगी। फ्रेंड्स, पहली बात तो पीडीएफ देखने की आवश्यकता भी नहीं होगी आपको, क्योंकि मैं पूरी तरह से आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आप इस मॉडल पेपर को रोजाना देखते रहना जब तक आपका एग्जाम ना हो। आप कह सकते हैं कि rscit के साथ साथ में अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम की चाहे आप तैयारी कर रहे हो, उनकी भी आपके ऊपर एक, एक प्रकार से कंप्यूटर सब्जेक्ट की पकड़ हो जाएगी। नेटवर्क में डेटा ट्रांसफर की गति को मापा जाता है। तो फ्रेंड्स, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बीट प्रति सेकंड। क्या हो जाएगा? बीट प्रति सेकंड हो जाएगा। बीपीएस, बीपीएस, बीट प्रति सेकंड क्या होता है? नेटवर्क में डेटा ट्रांसफर की गति को मापा जाता है। आगे वाला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, कीबोर्ड पर फंक्शंस कुंजियों की कुल संख्या कितनी होती है? ये लो फ्रेंड्स, एकदम इजी क्वेश्चन है, लेकिन आपको याद रखना है ऐसे क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में बनते हैं और बना हुआ है। बिल्कुल मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कीबोर्ड होता है, कीबोर्ड के सबसे ऊपरी भाग में स्थित होती है कौन सी कुंजिया? फंक्शन कुंजिया। और फंक्शन कुंजिया की सीधे सीधे कभी बार एग्जाम में सीधे यहाँ पे संख्या पूछी जाती है कि फंक्शन कीज की संख्या कितनी होती है। आप सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, यहाँ पे कितनी है? बारह कुंजी होती है। एफ वन से लगा के फ्रेंड्स ध्यान देंगे, एफ वन से लगा के कितनी होती है? एफ ट्वेल्व तक होती है। एफ वन से लगा के एफ ट्वेल्व तक जो संख्या होती है वो फंक्शन कीज कहलाती है और इसी फंक्शन कीज की टोटल संख्या होती है वो बारह होती है, ट्वेल्व होती है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वर्तमान विंडोज को रिफ्रेश करने के लिए किस फंक्शन कुंजी का उपयोग किया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आप डेस्कटॉप के ऊपर काम कर रहे हैं, आप डेस्कटॉप के ऊपर काम कर रहे हैं और आपको अगर अपना डेस्कटॉप रिफ्रेश करना है, अगर आपको अपना डेस्कटॉप रिफ्रेश करना है तो कौन सी की दबाएंगे? एफ फाइव। सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, कौन सी की का उपयोग करेंगे? एफ फाइव का उपयोग करेंगे। अगर एफ वन का कभी पूछा जाए तो एफ वन होती है वो हेल्प के लिए होती है। किसके लिए होती है? एफ, एफ वन होती है हेल्प के लिए होती है। अगर आपको पूछा जाए कभी एफ थ्री का, तो एफ थ्री से क्या होता है? सर्च बॉक्स ओपन होता है। मेरे फ्रेंड्स सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, क्या होता है? Search box. Search box open करने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे? एफ थ्री का उपयोग करेंगे। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। आप इन क्वेश्चन के साथ साथ में और भी अदर ऑब्जेक्ट का मैंने बोला है, उन सभी ऑब्जेक्ट का आप माइंड में फिट कर दीजिए। आगे वाला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर एट काफी महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार बनने वाला क्वेश्चन है।
जीमेल में निम्नलिखित लेबल्स आते हैं, यानी निम्नलिखित जो लेबल्स आने वाली ईमेल, फ्रेंड्स यहाँ पे देखो थोड़ा ध्यान देंगे, आने वाली ईमेल यानी ऐसे ईमेल जो हम प्राप्त करते हैं, ऐसी ईमेल जो किसी अन्य के माध्यम से हम क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं, और प्राप्त करने वाली जो ईमेल होती है वो फ्रेंड्स कहाँ पे मिलती है? ये तो फ्रेंड्स एकदम इजी क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी कमेंट करेंगे क्या होता है इसका राइट आंसर। बिल्कुल इनबॉक्स होता है। क्या होता है? इनबॉक्स, यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स आगे लिखा हुआ एक ऑप्शन सेंड मेल, तो सेंड मेल, इसी सेंड मेल को आप आउटबॉक्स भी कह सकते हैं। इसी सेंड मेल को आप क्या कह सकते हैं? आउटबॉक्स भी कह सकते हैं। और आउटबॉक्स का मतलब होता है कि ऐसी ईमेल जो हमने किसी अन्य यूजर्स को या अन्य मेलकर्ताओं को भेजी है, उनको जो हमारे द्वारा जो भेजी गई मेल है, हमने जो दूसरे व्यक्ति को भेजी है मेल, वो भेजी गई मेल कहाँ पे मिलेगी हमें? सेंड मेल के अंदर मिलेगी, सेंट मेल के अंदर मिलेगी। एक लिखा हुआ ड्राफ्ट, फ्रेंड्स याद रखना ड्राफ्ट का मतलब होता है कि ऐसी ईमेल जो हमने भेजी थी लेकिन वो कई कारणवश पूरी तरह से वहां पे नहीं पहुंच पाई है, वो मेल आधी अधूरी रह गई है। वो क्या रह गई है? आधी अधूरी रह गई है। तो फ्रेंड्स आधी अधूरी जो मेल होती है, आधी अधूरी जो मेल होती है वो कहाँ पे रहती है? ड्राफ्ट के अंदर रहती है। स्पाम का मतलब होता है अनसाई मेल। फ्रेंड्स ध्यान रखना, अनसाई मेल, जंक मेल कह सकते हैं। स्पाम को आप क्या कह सकते हैं? जंक मेल कह सकते हैं, जंक मेल कह सकते हैं स्पाम को। ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आपको इस क्वेश्चन के साथ साथ में इन सभी के सभी ऑप्शन का याद रखना है। तो फ्रेंड्स कैसा लग रहा है आपको ये मॉडल पेपर के अंदर से आपको काफ़ी सारा यहाँ पे अच्छा मैटर देखने को मिलेगा। और भी फ्रेंड्स आगे बहुत ही ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे, एज ए एग्जाम के अंदर हेल्पफुल साबित होंगे। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, Google Drive, most important question है friends Google Drive. Google Drive का नाम आते ही आपको याद रखना है कि ये क्लाउड स्टोरेज का प्रकार है। फ्रेंड्स गूगल ड्राइव का नाम आते ही आपको याद रखना है ये क्या एक क्लाउड बेस्ड स्टोरेज है। आपको याद रखना है क्लाउड बेस्ड स्टोरेज है। आप सभी विद्यार्थी याद रखेंगे कि गूगल ड्राइव क्या है, तो आपको याद रखना है क्लाउड स्टोरेज का उदाहरण है। क्लाउड स्टोरेज का मतलब एक एप्लीकेशन के रूप में कार्य करता है जो आपको पंद्रह जीबी तक पंद्रह जीबी तक ईमेल में कोई डेटा स्टोर करने की सुविधा प्रदान करता है। आप अपने डॉक्यूमेंट्स और अन्य दस्तावेजों को वहां पे रख सकते हैं। कहां तक? पंद्रह जीबी तक रख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ गूगल ड्राइव, तो गूगल ड्राइव गूगल कंपनी द्वारा विकसित किया गया है जो ईमेल जीमेल के साथ में ये आता है। आप सभी विद्यार्थी याद रखेंगे। इसके अलावा भी होते हैं, इसके अलावा भी क्लाउड स्टोरेज होते हैं, गूगल ड्राइव के अलावा भी होते हैं। कौन कौन से होते हैं? माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव होता है, ड्रॉप बॉक्स होता है। ये सभी के सभी आप ऐसे याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option number C, cloud storage.
नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, किस केबल, फ्रेंड्स काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपकी स्क्रीन के सामने टॉपिक नंबर चौदह से ही क्वेश्चन बना है। किस केबल के द्वारा ऑडियो दोनों संकेतों को एक साथ ले जाया जा सकता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे कौन से केबल है जिसके माध्यम से आ, केबल के द्वारा ऑडियो दोनों संकेतों के साथ ले जाया जा सकता है? तो आपके सामने केबल के काफी सारे नाम लिखे हुए, वीजीए भी केबल है, यूएसबी भी केबल है, एचडीएमआई भी केबल है। तो आपको याद रखना है। लेकिन इसमें से कौन से क्वेश्चन के यहाँ पे कौन से केबल की बात हो रही है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एचडीएमआई हो जाएगा, एचडीएमआई हो जाएगा फ्रेंड्स, एचडीएमआई हाई डेफिनेशन हो जाएगा। एचडीएमआई यहाँ पे आपको याद रखना है हाई डेफिनेशन। यहाँ पे एचडी का पूरा नाम क्या होता है? हाई डेफिनेशन। एमआई का मतलब होता है मल्टीमीडिया इंटरफेस। थोड़ा ध्यान देंगे, मल्टीमीडिया इंटरफेस होता है, मल्टीमीडिया इंटरफेस। ये फ्रेंड्स किसका पूरा नाम है? आप सभी विद्यार्थी याद रखें, मैंने शॉर्ट में लिखा इंटरफेस, ये आपको याद रखना है। आप सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एचडीएमआई हो जाएगा। यूएसबी, यूएसबी पोर्ट के माध्यम से यूज होने वाली केबल है। आप सभी विद्यार्थी वाजिब होंगे इस केबल से, यूएसबी हर कोई भी यूज करता है। आप सभी विद्यार्थी याद रखेंगे यूएसबी का पूरा नाम होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या होता है? यूनिवर्सल सीरियल बस होता है यूएसबी का पूरा नाम। एक लिखा हुआ वीजीए, जो सीपीयू के अंदर जो आपके द्वारा जो कार्य किया जा रहा है एज ए इनपुट के रूप में जो कार्य किया जा रहा है, उसी इनपुट किए हुए निर्देश को एज ए आउटपुट तक ले जाने वाले केबल के रूप में कार्य करती है VGA. Visual graphics adapter, video graphics adapter भी इस केबल को कहा जाता है। इसको आप बोलेंगे विजुअल ग्राफिक्स एडेप्टर। फ्रेंड्स मैं इनकी शॉर्टकट कीज का भी और आपके एग्जाम से पहले एक वीडियो लेके आऊंगा, तो सभी विद्यार्थी वहां से इनका पूरा नाम भी वहां से क्लियर कर देना। यहाँ पे राइट आंसर इसका हो जाएगा एचडीएमआई हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एचडीएमआई। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को एंड में, आप इस वीडियो के एंड में ये कमेंट अवश्य करेंगे कि आपकी इस मॉडल पेपर से कितने सारे क्वेश्चन राइट हो रहे हैं, ताकि हमें भी पता लगे कि आपकी तैयारी कैसी है। तैयारी को और भी मजबूत धार देना चाहते हैं तो रोजाना इस लाइव सेशन के अंदर आप आएंगे और आपकी तैयारी को बेहतरीन बनाएंगे। आमतौर पर किस प्रकार के निजी ईमेल खाते का उपयोग आपके कंप्यूटर पर ईमेल डाउनलोड करने के लिए किया जाता है? फ्रेंड्स यहाँ से आप ये वर्ड पकड़ लीजिए, ईमेल डाउनलोड करने की बात हो रही है, यानी ईमेल डाउनलोड करने की बात होते ही आपको याद रखना है कौन सी ईमेल, वो भी आपको याद रखना है, निजी ईमेल की बात हो रही है। किस ईमेल की बात हो रही है? निजी ईमेल की बात हो रही है। तो निजी ईमेल का नाम आते ही आपको याद रखना है पीओपी, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल क्या होता है? पीओपी का पूरा नाम पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल होता है। फ्रेंड्स आपको याद रखना है माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज जो लिखा हुआ है ये व्यापार सेटिंग के लिए उपयोग में आता है। किसके लिए आता है? व्यापार सेटिंग के लिए उपयोग में आता है। सभी विद्यार्थी याद रखेंगे व्यापार सेटिंग के लिए उपयोग में आने वाला आउटलुक अकाउंट कौन सा है, तो आप याद रखेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज होता है। बट यहाँ पे क्या पूछा गया है? निजी ईमेल को डाउनलोड करना। तो फ्रेंड्स बात हो रही है POP, post office protocol, post office protocol. यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, विंडोज 10 पर फाइल या फोल्डर्स को लॉक करने में आपकी कौन सी एप्लीकेशन मदद कर सकती है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये कई बार क्वेश्चन बना है। यहां से आप याद रख लेना कि फाइल फोल्डर को लॉक करने के लिए विंडोज 10 में एक एप्लीकेशन है जिसका नाम क्या है? फोल्डर लॉक। नाम से ही पता लग रहा है आपको, फोल्डर लॉक। यानी ये क्वेश्चन अब की बार पूरी तरह से बनने की 100% संभावना है। rscit exam जिसका एग्जाम 28 नवंबर को है, वो सभी विद्यार्थी ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। यानी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन के रूप में आप इसको रख लीजिए, क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम में बिल्कुल बन सकता है। तो फाइल या फोल्डर को लॉक करने के लिए कौन सा एप्लीकेशन मदद करेगा? यहाँ पे फोल्डर लॉक यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, पीओपी का पूरा नाम अभी मैंने बोला था और जस्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने। मींस जो मैं क्वेश्चन आज इस मॉडल पेपर के अंदर लेके आया हूं वो क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। rscit वाले तो ध्यान देंगे ही, कांस्टेबल और ग्राम सेवक की तैयारी करने वाले आपके लिए अभी ध्यान रखना है। अभी कंप्यूटर सब्जेक्ट को एक महत्वपूर्ण यहाँ पे रोल मिल रहा है, यानी सभी कंप्यूटर एग्जाम के अंदर 30 से 20 क्वेश्चन के बीच में हर एक कंप्यूटर एग्जाम में क्वेश्चन बन रहे हैं। तो आपके लिए क्वेश्चन ये मॉडल पेपर है जो भी है, ये एक रामबाण की तरह कार्य करेंगे जब भी आप rscit exam देने जाओगे या फिर कांस्टेबल ग्राम सेवक का एग्जाम देने जाओगे। पीओपी का पूरा नाम होता है फ्रेंड्स पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। क्या होता है? Post office protocol. Option number B पे लिखा हुआ बिल्कुल राइट हो जाएगा, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, ईमेल संदेश बनाने के लिए कीबोर्ड की किस शॉर्टकट कीज का उपयोग करेंगे? हाँ फ्रेंड्स, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन गया है ईमेल संदेश बनाने के लिए। यानी आपने ईमेल खोल दिया है और आप चाहते हैं मैं किसी के सामने नई ईमेल बनाऊं, तो नई ईमेल बनाने के लिए शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करेंगे, वो हो जाएगी कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एम हो जाएगी। फ्रेंड्स क्या हो जाएगी? कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एम लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। एक कंप्यूटर वायरस, एक कंप्यूटर वायरस है जो पहचान को रोकने के प्रयास में एंटीवायरस प्रोग्राम पर सक्रिय रूप से हमला करता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन गया आपकी स्क्रीन के सामने। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो या फिर rscit exam हो। आप सभी विद्यार्थी याद रखेंगे कि एक कंप्यूटर वायरस है जो पहचान को रोकने के लिए पहचान को रोकने के प्रयास में एंटीवायरस जो होता है, जो सुरक्षा का प्रकार करता है, सुरक्षा का प्रकार होता है एंटीवायरस, उस एंटीवायरस प्रोग्राम के ऊपर सक्रिय रूप से हमला करता है। बात हो रही है फ्रेंड्स रेट्रोवायरस की। किसकी बात हो रही है? रेट्रोवायरस की बात हो रही है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स आप इस वीडियो को एंड तक देखना, काफी सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनने वाले आपकी स्क्रीन के सामने। काफ़ी सारे मेरे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो कई टाइम से हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, हालांकि उनको क्वेश्चन यहाँ आते होंगे, लेकिन नए स्टूडेंट को मैं बोलना चाहता हूँ कि आप एक या दो क्लास को देख के केवल पास हो सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि 90, 94, 98, 96 तक जाना चाहते हैं परसेंटेज में, तो आप आज से ही संध्या कंप्यूटर के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अंतिम तक जुड़े रहना। आपको बुक्स वगैरह पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, मैं हंड्रेड परसेंट दावा करता हूँ। आप पिछले वाले वीडियोस के ऊपर कमेंट देख लीजिए स्टूडेंट की, उनकी जो यहाँ पे एक ही क्लास देख के जो उनके 80, 90, 95, 90 तक जा रहे परसेंटेज। तो फ्रेंड्स आपके पास में तो अभी काफ़ी टाइम है, आप आज से ही जुड़ जाइए। रोजाना जितने भी क्लासेज आती है उनको देखिए और पुराने वाले जो वीडियोज़ है इस क्लास इस चैनल के ऊपर छोड़े हुए हैं महामैराथन के नाम से, जिसमें पूरा rscit तीन से चार घंटे के अंदर पूरा आपको कवर करवाया गया एज ए बोर्ड पे क्लास लेके। तो उन सभी वीडियोस को अगर आप देखेंगे तो ये मॉडल पेपर आप चुटकियों में हल कर पाएंगे। फ्रेंड्स हम यही उम्मीद करते हैं, हमारा टारगेट यही होता है कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होना चाहिए केवल पास होना चाहिए, जो हमारे से पढ़ रहा है वो अच्छे परसेंटेज से पास होना चाहिए। यही संध्या कंप्यूटर की साहत है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, वेबसाइट पर विश्वास का प्रतीक है। फ्रेंड्स ये टॉपिक है आपके, ये टॉपिक है आपके एग्जाम के अंदर और ये क्वेश्चन बनता है आपके बुक्स के अंदर। ये टॉपिक है आपके एग्जाम की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि वेबसाइट पर वेबसाइट पर एक विश्वास का प्रतीक है, वेबसाइट पर विश्वास का प्रतीक है तो ट्रस्ट सील का एक उदाहरण है। फ्रेंड्स एक ट्रस्ट सील ऑप्शन लिखा हुआ है, ये बिल्कुल यहाँ पे आप जब भी आपने अगर बुक्स पढ़ी होगी rscit की आपने देखा होगा, ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, आप याद रख लेना। ट्रस्ट सील, ट्रस्ट सील का फ्रेंड्स एक और भी क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको बताया गया कि ट्रस्ट सील के और कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन, हाँ लो देखो फ्रेंड्स ये बन गया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने। आप यहाँ से मतलब टॉपिक को क्लियर कर दीजिए अभी का अभी कि ट्रस्ट सील के प्रकार हैं। ट्रस्ट सील के प्रकार क्या होता है? डेटा सिक्योरिटी सील होता है, बिजनेस वेरीफाइड सील होता है, प्राइवेसी सील होता है। यानी ऑप्शन नंबर डी पे लिखा उपरोक्त सभी। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में बना है, आप भी ध्यान देंगे, अब की बार आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट के रूप में देखा जा सकता है। यानी ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, कंप्यूटर में से दुर्भावनापूर्ण फाइलों को स्कैन कर हटाता है। अगर आपके कंप्यूटर में कोई ऐसी फाइल है जो दुर्भावनापूर्ण है, जो आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाती है, उन फाइलों को कौन स्कैन करके हटाता है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन के ऑब्जेक्ट चार आपके सामने दिए हुए हैं, एंटीवायरस, वायरस, वर्ड या गूगल। तो ये तो सभी स्टूडेंट को आना चाहिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी ध्यान है, सभी विद्यार्थियों को ध्यान होगा। क्या हो जाएगा? एंटीवायरस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे लिखा हुआ एंटीवायरस।
नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डिनाइल ऑफ सर्विसेज। फ्रेंड्स मैं आपको बोल देता हूँ, फ्रेंड्स मैं आपको बोल देता हूँ कि इसमें काफी सारे ऐसे टॉपिक है जो नहीं शामिल किए हैं। फ्रेंड्स मैं एक ही वीडियोस के अंदर तो आपको सभी rscit क्वेश्चन नहीं बता सकता, लेकिन जैसे जैसे आप रेगुलर इसमें जुड़े रहना, आपके लिए मैं जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे के सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे सॉल्व करवा रहे हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ, आप एग्जाम तक जुड़े रहेंगे तो आपके सामने हम इतने सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रख देंगे और याद करवा देंगे कि एक भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में ऐसा नहीं दिखेगा जो आपको कंफ्यूज करे। डिनाइल ऑफ सर्विसेज की बात हो रही है, डिनाइल ऑफ सर्विसेज, पहली बात तो आप याद रखेंगे जो यहाँ पे वर्ड्स आते हैं उनका डाउट क्लियर होना चाहिए। यानी होता क्या है डिनाइल ऑफ सर्विसेज, तो आपको याद रखना है डिनाइल ऑफ सर्विसेज एक किसका प्रकार है, एक साइबर खतरे का प्रकार है। इतना तो आप यहाँ पे याद रखेंगे। डिनाइल ऑफ सर्विसेज होता क्या है, तो आपको याद रखना है एक साइबर खतरे का प्रकार है। किसका प्रकार है, एक साइबर खतरे का प्रकार है जो आपके सिस्टम को हानि पहुंचाने का कार्य करता है। अब ये करता क्या है, तो कैसे आपके कंप्यूटर के ऊपर हमला करता है, तो आपको याद रखना है कि कंप्यूटर, एक कंप्यूटर को ये क्या करता है, ओवरलोड करता है। कंप्यूटर को ये क्या करता है, ओवरलोड करता है, ताकि आपका सिस्टम स्लो हो जाए और वो काम करना थोड़ा स्लो कर दे, बंद हो जाए। यानी इसका आपको याद रखना डिनाइल ऑफ सर्विसेज का क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, कंप्यूटर को ओवरलोड करके आपके कंप्यूटर के ऊपर हमला करता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, एक फाइल अथवा फोल्डर को स्थायी रूप से, एक फाइल अथवा फोल्डर को स्थायी रूप से मिटाने के लिए प्रयुक्त होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी याद रखेंगे। आपको याद रखना है कि जब भी आप कंप्यूटर की कोई फाइल होती है, जब भी आप कंप्यूटर की कोई फाइल होती है उसको डिलीट करते हो तो डिलीट की हुई फाइल कहाँ पे जाती है, रिसाइकल बिन में जाती है। फ्रेंड्स आप याद रखेंगे कहाँ पे जाती है, रिसाइकल बिन में जाती है, रिसाइकल बिन में जाती है। लेकिन आपको याद रखना है रिसाइकल बिन में जाती है तो उसको तो पुनः प्राप्त कर सकते हैं। तो आप ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे आपके फाइल और फोल्डर को स्थायी रूप से हटाया जाए, उसको वापस रिसाइकल बिन में ना खोजा जाए। फ्रेंड्स रिसाइकल बिन से भी ऑटोमेटिकली वो हटनी चाहिए। तो आपको याद रखना है शिफ्ट के साथ में डिलीट करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट यहाँ पे याद रखेंगे क्या हो जाएगा, शिफ्ट के साथ में डिलीट। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी पे लिखा हुआ शिफ्ट डिलीट यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, सभी विद्यार्थी याद रखेंगे। Most important question, PowerPoint, MS PowerPoint 2010 में निम्न में से कौन सा स्लाइड में डिफॉल्ट पृष्ठ सेटअप ओरिएंटेशन होता है। फ्रेंड्स सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, पहली बात तो चाहे कोई भी बात करे ओरिएंटेशन की बात हो, कभी भी थोड़ा ध्यान रखना, थोड़ा ध्यान रखना, कभी भी बात होती है अगर ओरिएंटेशन की तो ओरिएंटेशन ऑलमोस्ट दो प्रकार का यहाँ पे आपको दिखेगा हर जगह ओरिएंटेशन। एक तो मिलेगा पेज ऐसे, एक तो मिलेगा पेज ऐसे और एक मिलेगा पेज ऐसे। आपको याद रखना है कि ये जो पेज होता है ये तो कहलाता है लैंडस्केप, ये तो क्या कहलाता है लैंडस्केप। और ये वाला जो खड़ा पेज होता है जो बाय डिफॉल्ट रूप से इस्तेमाल होता है एम एस वर्ड के अंदर, वो कौन सा होता है, पोर्ट्रेट होता है। लेकिन आप ध्यान रखते हैं यहाँ पे बात किसकी हो रही है, बात हो रही है एम एस पावर पॉइंट की। अगर एम एस वर्ड का पूछता तो तो यार राइट आंसर क्या होता है इसका, पोर्ट्रेट होता है। क्या होता है, पोर्ट्रेट। क्योंकि एम एस वर्ड में जो पेज खुलता है वो कैसे खुलता है, इस तरह से खुलता है। जबकि यहाँ पे बात किसकी हो रही है, पावर पॉइंट। तो पावर पॉइंट में पेज तो होता नहीं है, पावर पॉइंट में होती है फ्रेंड्स। पावर पॉइंट में क्या होती है, स्लाइड होती है। फ्रेंड्स क्या होती है पावर पॉइंट में, स्लाइड होती है। और जो स्लाइड होती है उस स्लाइड का जो डिफॉल्ट जो ओरिएंटेशन आपको दिखता है वो कौन सा होता है, लैंडस्केप होता है। फ्रेंड्स ये जो इस तरह से आपको स्लाइड हमेशा इस तरह से दिखती है और ये प्रकार है ओरिएंटेशन का कौन सा है, लैंडस्केप है। तो फ्रेंड्स आप याद रखना ओरिएंटेशन क्या होता है, तो ओरिएंटेशन पृष्ठ की भूमि होती है, आपके पेज के जो इस देखने की स्थिति होती है उसी को ओरिएंटेशन कहते हैं। ओरिएंटेशन दो प्रकार के होते हैं, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। पोर्ट्रेट पेज खड़ा होता है, लैंडस्केप में पेज ऐसे आड़े रूप में दिखता है। आपको याद रखना है कि अगर एम एस वर्ड में पेज का ओरिएंटेशन पूछा जाए डिफॉल्ट तो पोर्ट्रेट होता है, जबकि बात यहाँ पे और पावर पॉइंट की हो कभी तो पावर पॉइंट में स्लाइड होती है, पेज नहीं होता। और स्लाइड हमेशा किसमें दिखती है, लैंडस्केप में दिखती है। फ्रेंड्स किसमें, right answer option number B landscape हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, स्लाइड प्रस्तुति में विशेष प्रभाव डालने को कहते हैं। फ्रेंड्स पटवार में एज it is question बना था, हूबहू क्वेश्चन, ये सेम टू सेम क्वेश्चन बना था, सभी विद्यार्थी याद रखेंगे। क्वेश्चन काफी मोस्ट है और यही क्वेश्चन एज it is बना था कि स्लाइड प्रस्तुति में विशेष प्रभाव डालने को खाली जगह कहते हैं। जो स्लाइड होती है, अभी मैंने बोला था स्लाइड हमेशा डिफॉल्ट जो ओरिएंटेशन स्लाइड का होता है वो लैंडस्केप होता है। ये जो स्लाइड होती है, इस स्लाइड का जो डिफॉल्ट जो आपको याद रखना है, स्लाइड का जो डिफॉल्ट जो प्रस्तुतिकरण यानी स्लाइड प्रस्तुति में विशेष प्रभाव जो डाला जाता है, वो विशेष प्रभाव जो डालना क्या कहलाता है, ट्रांजिशन कहलाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, rscit वाले ध्यान देंगे। क्या हो जाएगा राइट आंसर, ऐसा क्वेश्चन बन जाएगा तो ट्रांजिशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ट्रांजिशन हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प इंसर्ट मेन्यू में मौजूद नहीं होता है। यानी सबसे ज्यादा आपको याद रखना है, क्वेश्चन बनेगा तो बाहर से अंदर लाने की बात होती है तो बात होती है इंसर्ट मेन्यू की। आपको याद रखना है कि इसमें से ऐसा कौन सा विकल्प आपको दिख रहा है जो इंसर्ट मेन्यू के अंदर नहीं दिखता है, यानी ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो इंसर्ट मेन्यू के अंदर नहीं होता है। आपको याद रखना है हेडर फुटर तो बिल्कुल होता है। हेडर का मतलब पेज के ऊपरी भाग में लिखना, फुटर का मतलब होता है पेज के नीचे वाले भाग में लिखना, और एक पेज में लिखने के बाद में समवर्ती जितने भी पेज होंगे उन सभी के ऊपर लिखा जाएगा। हेडर फुटर महत्वपूर्ण कार्य करता है, इंसर्ट मेन्यू में बिल्कुल होता है।
इसके अलावा फुट नोट, हाइपरलिंक, हाइपरलिंक भी होता है फ्रेंड्स, तो हाइपरलिंक भी होता है बिल्कुल, जो फाइलों को लिंक के द्वारा अपने डॉक्यूमेंट तक लेके आता है हाइपरलिंक होता है। बुकमार्क भी होता है। बुकमार्क मीन्स आपको याद रखना डॉक्यूमेंट के निश्चित लोकेशन पर पहुंचाता है बुकमार्क, किसी फाइल को लिंक करता है हाइपरलिंक। तो यहाँ पे एक ऑप्शन लिखा हुआ फुट नोट, फ्रेंड्स फुट नोट लिखा हुआ, देखिए आप फुट नोट लिखा हुआ है, और ये फुट नोट इंसर्ट में नहीं होता है। फुट नोट फ्रेंड्स किस में होता है? रेफरेंस में होता है। सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, फुट नोट होता है किस में होता है? रेफरेंस में होता है। तो यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी पे लिखा हुआ फुट नोट, ये यहाँ पे हो जाएगा। हाइपरलिंक की शॉर्टकट कीज कभी पूछे तो फ्रेंड्स होता है कंट्रोल के साथ में के होती है। क्या होती है हाइपरलिंक की शॉर्टकट कीज? कंट्रोल के होती है। ये सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम की दृष्टि से। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है एमएस एक्सेल में इफ एरर. फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बनता है हर बार फ्रेंड्स बनता है क्वेश्चन और मोस्ट इंपोर्टेंट के रूप में देखा जा सकता है इसको। आप सभी विद्यार्थी याद रखेंगे एक्सेल में जो इफ एरर जो लिखा हुआ होता है, इफ एरर क्या होता है? वित्तीय फंक्शन, लॉजिकल फंक्शन, ए व बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इफ एरर होता है एक लॉजिकल फंक्शन है। क्या है? एक लॉजिकल फंक्शन है। सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने बिल्कुल आ चुका है, सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, क्वेश्चन ये आपके एग्जाम में बनने लायक है। एक्सेल में एक्टिव, एक्सेल में एक्टिव सेल यानी एक्टिव का मतलब जिसके ऊपर आप वर्तमान में कार्य कर रहे हैं, जिसके ऊपर आप वर्तमान में कार्य कर रहे हैं, उस सेल के अंदर जो कंटेंट्स होता है उन कंटेंट्स को जो दिखाता है, कंटेंट्स को जो डिस्प्ले करने का कार्य कौन करता है? Name box, row headings, task pane या फॉर्मूला बार। तो विद्यार्थी कमेंट करेंगे क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, जल्दी से कमेंट कीजिए। बिल्कुल आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एक्सेल में एक्टिव सेल की कंटेंट्स को डिस्प्ले कौन करता है, जिसके ऊपर आप काम कर रहे हैं उसके अंदर कुछ लिख रहे हैं सेल के अंदर, उस जो सेल के अंदर जो लिखा हुआ मैटर है वो कंटेंट्स है उनको कौन दिखाता है। तो सेल के कंटेंट्स को दिखाने का कार्य तो कौन करेगा? बिल्कुल मेरे फ्रेंड्स फॉर्मूला बार करेगी। कौन करेगी? फॉर्मूला बार करेगी। और आपको याद रखना है कि अगर ये नेम बॉक्स है तो नेम बॉक्स क्या होता है? तो नेम बॉक्स के अंदर सेल का नाम दिखाता है। अगर सेल का नाम पूछे कि भाई सेल का नाम कौन दिखाता है, सेल का नाम या सेल का एड्रेस कौन दिखाएगा, सेल का एड्रेस कौन दिखाएगा, तो नेम बॉक्स। इसी नेम बॉक्स का दूसरा नाम होता है एड्रेस बार होता है। क्या होता है? एड्रेस बार। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा अलग पूछा गया है। एक्सेल में एक्टिव सेल के कंटेंट्स को कौन डिस्प्ले करता है, तो डिस्प्ले कौन करेगा? फॉर्मूला बार करेगा। कौन करेगा? फॉर्मूला बार करेगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है एमएस वर्ड में, एमएस वर्ड में वेब लेआउट का तात्पर्य क्या है? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कई बार बनता है, मैं क्वेश्चन कैसे बनता है वो बता देता हूँ एक बार। फ्रेंड्स पहली बात तो आपको याद रखना है कि ये सब किसके प्रकार है, ये डॉक्यूमेंट व्यू के प्रकार है। यानी एमएस वर्ड होता है, एमएस वर्ड होता है, उस एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट के व्यू के प्रकार, यानी एमएस वर्ड के अंदर डॉक्यूमेंट को किस किस माध्यम से देखा जा सकता है। यानी आपको याद रखना है कि डॉक्यूमेंट व्यू के प्रकार में एक नाम लिखा हुआ है वेब लेआउट व्यू। क्या लिखा हुआ है फ्रेंड्स, थोड़ा ध्यान देंगे, वेब लेआउट का नाम लिखा हुआ मिलता है। तो वेब लेआउट का मतलब होता है कि आप इंटरनेट के ऊपर सर्च करते समय कैसे पेज खुलता है, उसमें कोई ऐसे प्रिंट लेआउट की तरह नहीं खुलता है। यानी एक वेब पेज के अंदर आपको डॉक्यूमेंट किसमें देखना है, वेब पेज के रूप में अगर देखना है, चौड़ाई के रूप में देखता है देखना है, तो आप किसका उपयोग करेंगे, वेब लेआउट का उपयोग करेंगे। यानी वेब लेआउट होता किसमें है, तो आपको याद रखना है पहली बात तो ये कौन सा टैब होता है, तो व्यू टैब में होता है। ये ऑप्शन किस में होता है, व्यू मेन्यू या व्यू टैब में मिलता है। और व्यू मेन्यू के अंदर ये किसका प्रकार है, एक डॉक्यूमेंट व्यू का प्रकार है। ये वेब लेआउट किसका प्रकार है, डॉक्यूमेंट व्यू का प्रकार है। और डॉक्यूमेंट व्यू के अंदर एक क्वेश्चन सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट बनता है, वो ये बनता है कि भाई एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट का डिफॉल्ट व्यू क्या होता है जो हमेशा उसमें दिखता है, तो डिफॉल्ट जो व्यू होता है वो प्रिंट लेआउट व्यू होता है। कौन सा होता है, प्रिंट लेआउट व्यू। ये क्वेश्चन याद रखना, प्रिंट लेआउट व्यू होता है, print layout view default view होता है। वेब लेआउट में क्या होता है कि जो डॉक्यूमेंट होता है उसको वेब पेज के रूप में देखा जा सकता है। तो फ्रेंड्स ये व्यू के अंदर होता है, डॉक्यूमेंट व्यू का प्रकार होता है। वेब पेज के रूप में देखने हैं तो आप वेब लेआउट व्यू का उपयोग करेंगे और एमएस वर्ड का डिफॉल्ट अगर डॉक्यूमेंट व्यू पूछे तो आप क्या रखेंगे, प्रिंट लेआउट रखेंगे। फ्रेंड्स इतनी सारी आपको जानकारी इस क्वेश्चन से याद रखनी है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, कौन सा अलाइनमेंट मोड दस्तावेज को दोनों ओर से अलाइन करने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि ये होता है पेज, ये होता है फ्रेंड्स क्या होता है पेज, और पेज की ये वाली जो दिशा होती है, ये वाली जो साइड होती है लेफ्ट साइड होती है, ये वाली होती है राइट साइड होती है। बीच में लिखना है तो आप सेंटर का उपयोग करेंगे। लेकिन एक ऐसा भी अलाइनमेंट का प्रकार होता है, यानी अलाइनमेंट टोटली आप एमएस वर्ड में कितना देखेंगे, अलाइनमेंट जो डॉक्यूमेंट का अलाइनमेंट होता है, पेज का अलाइनमेंट चार प्रकार का होता है, लेफ्ट राइट सेंटर, और एक होता है जस्टिफाई, एक होता है जस्टिफाई। और जस्टिफाई का मतलब आपको समझना है कि डॉक्यूमेंट होता है, उस डॉक्यूमेंट के अंदर दोनों साइड से सेम मार्जिन देना, दोनों साइड से सेम मार्जिन देना, यही अलाइनमेंट का प्रकार कहलाता है जस्टिफाई। बिल्कुल ऑप्शन यहाँ पे सी वाला जो दिख रहा है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर इनके शॉर्टकट की पूछे कि भाई अलाइनमेंट टेक्स्ट लेफ्ट की, लेफ्ट एक अलाइनमेंट का प्रकार होता है, तो लेफ्ट की शॉर्टकट की क्या हो जाएगी, कंट्रोल एल हो जाएगी। क्या हो जाएगी, कंट्रोल एल। अगर राइट की पूछे तो राइट की आपको याद रखना है कंट्रोल are हो जाएगी। अगर जस्टिफाई की पूछे तो कंट्रोल जस्टिफाई की क्या हो जाएगी, कंट्रोल जे हो जाएगी। यानी ये सभी के सभी आपको याद रखना है। क्वेश्चन भले हम एक देख रहे हैं लेकिन बनने वाले सारे के सारे ऑब्जेक्ट है, उन ऑब्जेक्ट को अगर हम क्लियर करेंगे तो हमारे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे परसेंटेज बन सकते हैं। ग्राम सेवक, पुलिस कांस्टेबल और भी अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थी याद रखेंगे ये क्वेश्चन आपके हर एक जगह काम आएंगे, ऐसा नहीं है कि rscit के अंदर ही काम के है। rscit के अंदर तो ये परसेंटेज बनाने में काफ़ी मदद करेंगे ही, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप इन क्वेश्चन को एक इंपॉर्टेंट रूप में देखेंगे। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, कई क्रमिक सीक्वेंस, यानी फ्रेंड्स आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये बार बार बनता है क्वेश्चन, थोड़ा ध्यान रखेंगे सभी विद्यार्थी। एक ऑब्जेक्ट थोड़ा नीचे मैं आपको बता दूंगा, सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, क्वेश्चन काफी ही महत्वपूर्ण है। कई क्रमिक कई क्रमिक यानी सीक्वेंशियल की बात करें, सीक्वेंशियल कमांड के स्थान पर एक शॉर्टकट कीज को निर्धारित करने निर्धारित करना क्या कहलाता है। यानी बहुत सारा ऑप्शन आप स्टेप बाय स्टेप करना चाहते हैं, उन सभी स्टेप बाय स्टेप शॉर्ट का जो काम का एक ही शॉर्टकट कीज आप बनाना चाहते हो तो आप एक ही ऑप्शन यहाँ पे देखेंगे हर जगह, मैक्रो, यानी छोटे एड ऑन प्रोग्राम होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और पावर पॉइंट में एक छोटे प्रोग्राम के रूप में तो जाने जाते ही है, लेकिन मैक्रो एक ऐसा कमांड है जो आप बहुत सारे कार्य की एक शॉर्टकट कीज बना के उन कार्यों का एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, एक ही शॉर्टकट कीज का उपयोग करते हुए। यानी ऑप्शन नंबर ए पे लिखा हुआ मैक्रो, मैक्रो यहाँ पे बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एमएस वर्ड को रन विंडोज के द्वारा चलाने के लिए क्या कोड है। फ्रेंड्स ये सेम टू सेम क्वेश्चन बना था पटवारी के अंदर, तो ग्राम सेवक वाले आप भी हो जाओ तैयार, क्योंकि ये क्वेश्चन वही है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। rscit वाले तो आप ध्यान देंगे ही, आपको याद रखना है एमएस वर्ड को रन विंडोज के द्वारा अगर चलाना चाहते हैं तो आप रन विंडोज के अंदर क्या नाम लिखेंगे ताकि एमएस वर्ड खुल जाए। आप लिखेंगे वहां पे बिल्कुल विन वर्ड लिखेंगे, वो भी एक साथ, स्पेस नहीं देंगे, स्पेस नहीं देंगे बिल्कुल। क्या लिखेंगे, विन वर्ड लिखेंगे। तो विन वर्ड किसका प्रतीक होता है, आप सभी विद्यार्थी को याद ही होगा, विन वर्ड होता है वो एमएस वर्ड का प्रतीक होता है। किसका प्रतीक होता है, एमएस वर्ड का। आगे वाला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के सामने, सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, काफी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। लाइन के आरंभ में जाने के लिए, अभी फ्रेंड्स काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन गया है, सभी विद्यार्थी याद रखेंगे। लाइन होती है, आप ये लिख रहे हो जैसे डॉक्यूमेंट के अंदर लाइन लिखी है, इससे लाइन के ऊपर आप यहाँ पे काम कर रहे हो, आप लाइन के यहाँ पे आना चाहते हो तो लाइन के आरंभ में जाने के लिए किस कुंजी को दबा सकते हैं। तो बिल्कुल मेरे फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है, लाइन के आरंभ में आने के लिए कौन से की का उपयोग करेंगे। तो आप सभी विद्यार्थी याद रखेंगे, अगर आपको पूछा जाता है केवल लाइन का, तो लाइन के केवल आरंभ में आने लगे तो आप नॉर्मली होम का उपयोग करेंगे। इसका तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, होम हो जाएगा। लेकिन अगर आपको कोई पूछ ले कि भाई पैराग्राफ के सबसे पहली लाइन पे, पहले पैराग्राफ के सबसे फर्स्ट लाइन पे आने के लिए किसका उपयोग करेंगे, तो आप यहाँ पे कंट्रोल होम का उपयोग करेंगे। अगर ये पूछा जाए कि भाई लाइन के सबसे अंतिम में आने के लिए किसका उपयोग करेंगे, तो लाइन के अंदर अंतिम में आने के लिए एंड कुंजी का उपयोग करेंगे, यानी कीबोर्ड की कौन सी कुंजी दबाएंगे, एंड कुंजी। और अगर पैराग्राफ के अंतिम में आना चाहते हैं, पैराग्राफ बहुत बड़ा लिखा हो, पैराग्राफ के अंतिम में आने के लिए आप कंट्रोल के साथ में एंड का उपयोग करेंगे। यानी ये सभी के सभी पॉइंट याद रखने हैं, केवल होम, लाइन के फर्स्ट केवल एंड लाइन के अंतिम में आने के लिए, कंट्रोल होम यानी पैराग्राफ के फर्स्ट वर्ड पे जाने के लिए, कंट्रोल एंड यानी पैराग्राफ के सबसे अंतिम वर्ड पे आने के लिए। यानी सभी के सभी ऑप्शन आपको याद रखना है, आपके एग्जाम के दृष्टि से मोस्ट इंपोर्टेंट है। Question number thirty one most important आपकी स्क्रीन के सामने font dialog box most important question है फ्रेंड्स, ये कई बार एग्जाम में बनता है। फॉन्ट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित करने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? अगर आप एम एस वर्ड में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स देखना चाहते हैं, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स मीन्स आप जहां से फॉन्ट ले सकते हैं, फॉन्ट का कलर ले सकते हैं, फॉन्ट की साइज ले सकते हैं, फॉन्ट स्टाइल ले सकते हैं, वही कहलाता है फॉन्ट डायलॉग बॉक्स। यानी आपको याद रखना है कि फॉन्ट डायलॉग बॉक्स का प्रदर्शित करना चाहते हो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स तो आप क्या उपयोग करेंगे? कंट्रोल डी होगा। बिल्कुल मेरे फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? कंट्रोल डी हो जाएगा। अरे प्रिंट, यहाँ पे प्रिंट लिखा हुआ है, यहाँ पे कंट्रोल पी तो किसकी हो जाएगी? प्रिंट की हो जाएगी। किसकी हो जाएगी? प्रिंट की हो जाएगी। कंट्रोल शिफ्ट के साथ ऐप नहीं होगा। कंट्रोल एच लिखा हुआ है, कंट्रोल एच हो जाएगा फ्रेंड्स, रिप्लेस की हो जाएगी। ये थोड़ा याद रखना, सभी इंपॉर्टेंट ही है। यहाँ पे क्या हो जाएगा? रिप्लेस हो जाएगा। लेकिन याद रखना इसने पूछा है फॉन्ट डायलॉग बॉक्स और इसका राइट आंसर होगा बिल्कुल option number A, control D होगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, इस मॉडल पेपर के अंदर हम करेंगे महत्वपूर्ण 35 क्वेश्चन। तो सभी विद्यार्थी को मैं बोलना चाहता हूं, आपको कैसा लग रहा है ये मॉडल पेपर, आपकी तैयारी कैसी हो रही है? अगर आपको और भी अच्छी तैयारी करनी है तो जाइए चैनल के ऊपर और जो बड़ी बड़ी क्लास ली हुई है बोर्ड के ऊपर, साढ़े तीन घंटे की एक महामैराथन क्लास ली हुई है। उसके बाद में हम तीन अक्टूबर वालों के लिए भी, भी अभी महीने भर पहले एक क्लास बनाई थी और भी एक अन्य क्लास बनाई थी। सिलेबस वो का वही है फ्रेंड्स, बार बार अलग अलग बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप उन क्लास को अवश्य देखें ताकि आपका एक ही बार में पूरा का पूरा rscit syllabus clear हो सके। और उस क्वेश्चन को आप ऐसे करेंगे चुटकियों में उन क्लास को देखते हुए कि आपको पता भी नहीं लगेगा। हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स, वो तीन घंटे के अंदर आपको पूरा तरह, पूरी तरह से rscit चैप्टर क्लियर करवा रही है। वो क्लास मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप देखिए अवश्य उसको। कट व कॉपी करने पर सिलेक्टेड टेक्स्ट होता है वो कहाँ चला जाता है फ्रेंड्स? ये थोड़े प्रैक्टिकली क्वेश्चन है, आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। प्रैक्टिकली क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण बनते हैं और आपको पूछ रहा है कि जब आप कट या कॉपी करते हो तो कट या कॉपी करने के बाद में जो सिलेक्टेड टेक्स्ट होता है वो कहाँ पे चला जाता है, यानी बात किसकी हो रही है, पेस्ट की कर रहा है, ये किसकी कर रहा है, पेस्ट की कर रहा है। और पेस्ट आपको कहाँ पे दिखेगा? पेस्ट आपको दिखेगा, वो दिखेगा क्लिप बोर्ड ग्रुप के अंदर दिखेगा। कहाँ पे दिखेगा? क्लिप बोर्ड ग्रुप के अंदर दिखेगा। क्लिप बोर्ड ग्रुप कहाँ पे होता है? होम के अंदर ही होता है, लेकिन क्लिप बोर्ड के ही तो इच्छे कौन से, कट, कॉपी, पेस्ट, ये फॉरेन पेंटर, ये सब किसके इच्छे? क्लिप बोर्ड, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, विशेष चिन्ह को इंसर्ट करने के लिए कौन सी कमांड होती है? अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट में स्पेशल सिंबल से इंसर्ट करना चाहते हैं, विशेष चिन्ह, और चिन्ह को इंग्लिश में बोलेंगे सिंबल। यहाँ से ही आपका क्वेश्चन बन गया है, आंसर आपके सामने बिल्कुल ही सॉल्व हो गया है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्ड पावर पॉइंट में अगर आप क्या करना चाहते हैं, विशेष चिन्ह यानी विशेष चिन्ह यानी स्पेशल सिंबल्स, स्पेशल सिंबल्स जो अगर आप डालना चाहते हैं तो इंसर्ट के अंदर किसका उपयोग करेंगे, सिंबल्स कमांड का उपयोग करेंगे। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, सेकंड लास्ट क्वेश्चन इस मॉडल पेपर का, सभी विद्यार्थी ध्यान रखेंगे और राइट इसका कमेंट करेंगे क्या होगा। जस्टिफाई प्रॉपर्टी, जस्टिफाई प्रॉपर्टी को कीबोर्ड द्वारा एक्टिवेट करने के लिए खाली जगह की का प्रयोग किया जाता है। फ्रेंड्स वैसे तो मैंने बता दिया था, लेकिन और भी आप देख लीजिए कि जो जस्टिफाई होता है, जस्टिफाई की शॉर्टकट की क्या होती है, जस्टिफाई की, जस्टिफाई की होती है वो कौन सी होती है, कंट्रोल जे होती है। और जस्टिफाई क्या करता है, पेज के समान मार्जिन, दोनों साइड से सेम मार्जिन देता है, लेफ्ट और राइट साइड सेम मार्जिन में लिखने का कार्य जस्टिफाई करेगा। और कंट्रोल ई होती है, ये तो किसकी होती है, पेज के किसी डॉक्यूमेंट के अंदर टेक्स्ट को मध्य में लाना, सेंटर की शॉर्टकट की जो होती है कंट्रोल ई होती है। लेफ्ट की क्या होती है, कंट्रोल एल होती है लेफ्ट की, और कंट्रोल आर होती है वो फ्रेंड्स किसकी होती है, राइट की होती है। और यही चारों किसके प्रकार है, ये चारों किसके प्रकार है, अलाइनमेंट के प्रकार है। और आपको याद रखना है, यहाँ से शॉर्ट कीज का क्वेश्चन बन सकता है और ये क्वेश्चन भी बन सकता है। और फ्रेंड्स इस मॉडल पेपर का सबसे अंतिम क्वेश्चन और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन सभी विद्यार्थी कमेंट करेंगे क्या होगा इसका राइट आंसर। किस वाक्य में प्रत्येक शब्द में प्रथम अक्षर को कैपिटल में परिवर्तित होना कहलाता है। यानी आपको याद रखना है किसी वाक्य में, किसी वाक्य में प्रत्येक शब्द होते हैं, किसी वाक्य के प्रत्येक प्रत्येक शब्द होते हैं, उन प्रत्येक शब्द के प्रथम अक्षर को क्या करना चाहते हो आप, कैपिटल करना चाहते हो, तो उसके लिए आप किसका उपयोग करेंगे, sentence case, toggle case, upper case या कैपिटलाइज इच वर्ड। यानी आप सामने देख रहे हो क्या हो जाएगा, सेंटेंस केस में केवल एस बड़ा है, टॉगल केस में पहला अक्षर छोटा है, अपर केस में सारे बड़े हैं, लेकिन प्रत्येक वर्ड का पहला अक्षर किसमें बड़ा है, इसमें बिल्कुल। और राइट आंसर क्या हो जाएगा, कैपिटलाइज इच वर्ड हो जाएगा। यानी ये सब चारों किसके प्रकार है, ये चारों किसके प्रकार है, आपको याद रखना है केस के प्रकार है। किसके प्रकार है, केस के प्रकार है। और केस का मतलब जो लिखने का तरीका होता है कि आप सेंटेंस केस में लिखना चाहते हो, टॉगल केस में लिखना चाहते हो, अपर में लिखना चाहते हो, कैपिटलाइज इच वर्ड यानी प्रत्येक वर्ड का पहला अक्षर बड़ा, option number D right answer हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हम आपके लिए लेके आए थे महत्वपूर्ण 35 क्वेश्चन। उम्मीद है, आशा है फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपको काफी अच्छे लगे होंगे और फ्रेंड्स आपको ये मॉडल पेपर काफी पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। जो भी स्टूडेंट इस वीडियोस को देख रहे हैं लाइव सेशन के अंदर, आप जो भी इस प्रीमियम क्लास को देख रहे हैं, आप एक बार इस क्लास को अवश्य शेयर कीजिए और इस क्लास को आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर करके इस क्लास को लाइक कीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपको भी करना है 90% से पार तो संध्या कंप्यूटर है आपके लिए तैयार।
आज से आप जुनून के साथ में उतर जाइए और मात्र फ्रेंड्स 10 से 15 दिन का समय बचा है आपके लिए, मात्र 10 से 15 दिन का समय बचा है। 28 नवंबर वाले ध्यान देंगे आप फ्रेंड्स, ज़्यादा जितनी अच्छी तैयारी करेंगे उतना ही आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। फ्रेंड्स तैयारी कैसे करनी है वो हम आपके लिए तैयार है, लेकिन आप इतना याद रखना, रोज़ आपको याद रखना है, रोज़ अगर आप इस क्लास को इसी तरह से देखना चाहते हैं तो रोज़ाना रात 9 बजे तैयार रहेंगे आप फ्रेंड्स। इसी टाइम में लगभग फ्री होते हैं और आपके कहने पे ही हमने ये टाइम रखा है। अगर आपको इस टाइम में मतलब प्रॉब्लम आ रही है तो आप जब भी बोलेंगे हम इस क्लास का टाइम चेंज कर लेंगे, ये तो आपका टाइम रहेगा ही। और एग्जाम जैसे नज़दीक आएगा तो हम रोजाना 5 से 6 से मॉडल पेपर आपके सामने लेके आएंगे, ताकि एक भी क्वेश्चन आपको ऐसा न दिखे कि वो आपके एग्जाम से बाहर जाए। यानी सभी क्वेश्चन के ऊपर हमें हक जमाना है, सभी क्वेश्चन राइट करने हैं और करना है आपको 90% से पार। तो फ्रेंड्स कैसा लगा ये मॉडल पेपर आपको? अवश्य मुझे आशा है ये बहुत ही अच्छा लगा होगा। आप कमेंट कीजिए आपके कितने क्वेश्चन इस मॉडल पेपर से राइट हो रहे हैं, ताकि मुझे उम्मीद जगे, मुझे भी आशा मिले कि हाँ हमारे स्टूडेंट जो भी है उनकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। अगर तैयारी नहीं है तो आज से ही जुड़े रहे। मिलेंगे फ्रेंड्स एक और भी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत। सभी विद्यार्थियों को संध्या कंप्यूटर की ओर से गुड नाइट।